Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं इस channel पर जिसका नाम है study with pn lodha। मित्रों, आज मैं आपको बुद्धि के सातवें और आठवें सिद्धांत के बारे में बताने वाला हूं, जो अधिकतर पढ़ाते नहीं हैं, लेकिन एग्जाम में ये प्रश्न पिछली बार भी इसमें से दो प्रश्न आए थे। तो साथियों, बुद्धि का त्रितंत्र का सिद्धांत या strnberg का बुद्धि का सिद्धांत पढ़ने वाले हैं। मनोविज्ञान की क्लास नंबर 57 है। तो साथियों, बिल्कुल अच्छी तरह से पढ़ेंगे, video को पूरा देखना, ये video आपके लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होगा। लगातार अगर आप video देखते हो तो मेरी गारंटी है कि बुद्धि के टॉपिक में से आपका एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बुद्धि का जो ये त्रितंत्र सिद्धांत है या जो strnberg ने जो सिद्धांत दिया था, ये 1985 में ये सिद्धांत दिया गया था। कब दिया गया था? 1985 में बुद्धि का त्रितंत्र का सिद्धांत दिया गया था। और इसको देने वाले कौन थे? strnberg। कौन थे? strnberg ने ये सिद्धांत दिया था। उनकी एक पुस्तक आई थी मित्रों 1985 में, जिसका नाम है बियॉन्ड आईक्यू। क्या नाम है? बियॉन्ड आईक्यू नाम की इस पुस्तक में इन्होंने इस बुद्धि के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। साथियों, इन्होंने बियॉन्ड आईक्यू ये जो पुस्तक 1985 में आई थी, इन्होंने बुद्धि के तीन प्रकार बताए। कितने प्रकार की बुद्धि बताई थी इन्होंने? तीन प्रकार की बुद्धि का उल्लेख किया था। कौन कौन सी बुद्धि थी देखिए। पहली जो बुद्धि का प्रकार है वो है विश्लेषणात्मक बुद्धि। पहली बुद्धि का नाम इन्होंने क्या बताया था? विश्लेषणात्मक बुद्धि, जिसको अंग्रेजी में कहा जाता है एनालिटिकल इंटेलिजेंस। क्या कहा जाता है? एनालिटिकल इंटेलिजेंस, विश्लेषणात्मक बुद्धि इसको कहा जाता है। साथियों, क्या होती है विश्लेषणात्मक बुद्धि? बहुत ही शानदार तरीके से बताने वाला हूँ कि यदि कोई व्यक्ति है उसमें विश्लेषणात्मक बुद्धि है तो वो किसी समस्या समाधान में समस्या को उसके विभिन्न अंशों या भागों में बांटकर समाधान करने की क्षमता ही विश्लेषणात्मक बुद्धि कहलाती है। कि आपके सामने कोई समस्या आती है और आप उस समस्या को छोटे-छोटे भागों में विभाजित कर लेते हो। कैसे भागों में? छोटे-छोटे अंशों या भागों में आप उसको विभाजित कर लेते हो और फिर उसका विश्लेषण करके समाधान प्राप्त करते हो, तो ऐसी बुद्धि विश्लेषणात्मक बुद्धि या एनालिटिकल इंटेलिजेंस के नाम से जानी जाती है। मित्रों, जो विश्लेषणात्मक बुद्धि है, इस प्रकार की विश्लेषणात्मक बुद्धि में आलोचनात्मक ढंग से सोचने एवं विश्लेषण करने की क्षमता सम्मिलित होती है। किसी भी समस्या को वह व्यक्ति जिसमें विश्लेषणात्मक बुद्धि है वो आलोचनात्मक ढंग से सोचेगा, उसका विश्लेषण करेगा। आलोचनात्मक ढंग का मतलब क्या है? ऐसी क्षमता जो गुण और दोषों दोनों को देखकर, लाभ हानि दोनों को देखकर जो शक्ति होती है लोगों में सोचने की, ऐसा कि जो किसी समस्या के लाभ भी देखता है और उसकी हानियां भी देखता है, तो ऐसी बुद्धि को ही विश्लेषणात्मक बुद्धि या आलोचनात्मक ढंग से सोचना कहा जाता है। साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट एक तथ्य आता है कि जो विश्लेषणात्मक बुद्धि है इसको घटकीय बुद्धि के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? घटकीय बुद्धि के नाम से भी इसको जाना जाता है। मित्रों, आलोचनात्मक बुद्धि को घटकीय बुद्धि के नाम से भी जाना जाता है, मतलब कॉम्पोनेंशियल इंटेलिजेंस भी इसको अंग्रेजी में कहते हैं। तो ये प्रश्न भी बन सकता है कि विश्लेषणात्मक बुद्धि को और अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो आपका आंसर रहेगा घटकीय बुद्धि के नाम से भी विश्लेषणात्मक बुद्धि को जाना जाता है। तो ये तो पहली प्रकार की बुद्धि हुई। अब दूसरे प्रकार की बुद्धि देखेंगे। दूसरे प्रकार की बुद्धि इन्होंने बताई है सर्जनात्मक बुद्धि, जिसको अंग्रेजी भाषा में कहा जाता है क्रिएटिव इंटेलिजेंस। क्या कहा जाता है? क्रिएटिव इंटेलिजेंस कह दो या सर्जनात्मक बुद्धि कह दो। ये बुद्धि का साथियों, सर्जनात्मक बुद्धि को अनुभवजन्य बुद्धि भी कहा जाता है। इसका एक और नाम है, जैसे जो विश्लेषणात्मक बुद्धि है उसका एक और अन्य नाम क्या है? घटकीय बुद्धि। ऐसे ही सर्जनात्मक जो बुद्धि है उसका एक और नाम क्या है? अनुभवजन्य बुद्धि, एक्सपेरिमेंटल इंटेलिजेंस भी इसको कहा जाता है। तो यहाँ से भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाता है कि सर्जनात्मक बुद्धि को अन्य किस नाम से जाना जाता है? अनुभवजन्य बुद्धि के नाम से। साथियों, जिन लोगों में सर्जनात्मक बुद्धि होती है वह जो ये सर्जनात्मक बुद्धि है ये नई समस्या के समाधान में सहायक है। व्यक्ति के सामने अचानक से कोई नई समस्या आ जाती है तो उसका समाधान करने के लिए सर्जनात्मक बुद्धि का प्रयोग किया जाता है। मित्रों, सर्जनात्मक बुद्धि के बारे में और जानकारी लेते हैं। जिन व्यक्तियों में इस तरह की, किस तरह की सर्जनात्मक बुद्धि होती है उनमें व्यवहारिक ज्ञान काफ़ी अधिक होता है। जो बिहेवियर नॉलेज है उनका, जो व्यवहारिक ज्ञान है वो बहुत ज़्यादा होता है। ऐसे व्यक्ति तुरंत यह समझ जाते हैं कि अमुक कार्य पर उन्हें उत्तम सफलता किस प्रकार मिलेगी। उनको अच्छी तरह से पता होता है कि मैं जो ये कार्य कर रहा हूँ, अमुक कार्य मतलब जो कार्य वो कर रहे होते हैं, उनको इस बात का अच्छी तरह से नॉलेज होता है कि उनको उस कार्य में सफलता किस प्रकार से मिलेगी। तो मित्रों, ऐसे लोगों में सर्जनात्मक बुद्धि या क्रिएटिव इंटेलिजेंस पाई जाती है। इस ढंग की बुद्धि मशहूर वैज्ञानिकों जैसे आइंस्टीन है, न्यूटन है, जो बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान जिसको अपन कहते हैं, तो ऐसे लोगों में सर्जनात्मक बुद्धि ज़्यादा पाई जाती है। तो मित्रों, ये थी बुद्धि का दूसरा प्रकार जो स्टर्नबर्ग ने अपने सिद्धांत में बताया था। नेक्स्ट तीसरा और अंतिम प्रकार देखते हैं इस सिद्धांत का। तीसरा और अंतिम प्रकार आता है व्यवहारिक बुद्धि, जिसको प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस के नाम से जाना जाता है। व्यवहारिक बुद्धि क्या होती है? देखो, इस तरह की बुद्धि को संदर्भात्मक बुद्धि या कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस भी कहा जाता है। तो प्रत्येक बुद्धि का अपन ने अन्य नाम भी देखा, प्रत्येक अलग अलग नाम, जैसे अपन ने विश्लेषणात्मक बुद्धि का अलग नाम देखा, अपन ने जो सर्जनात्मक बुद्धि है उसका एक अलग नाम देखा, ऐसे ही जो व्यवहारिक बुद्धि है उसको संदर्भात्मक बुद्धि कहा जाता है। मित्रों, जो व्यवहारिक बुद्धि है, इस बुद्धि में वैसी क्षमता सम्मिलित होती है जिसके माध्यम से व्यक्ति अपने जीवन में सूचनाओं को इस ढंग से उपयोग करने में सफल हो पाता है जिससे उसे अधिकाधिक लाभ हो। तो सीधी सी बात है, जो व्यवहारिक बुद्धि होती है, प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस, उसमें क्या होता है, जिन लोगों में इस तरह की बुद्धि होती है वो आसानी से अपने जीवन में आने वाली समस्याओं को, मित्रों जो व्यक्ति जीवन में सूचनाओं को इस ढंग से उपयोग करते हैं जो शानदार व्यवहारिक रूप अपने को देखने में लगे, तो ऐसे लोगों में व्यवहारिक बुद्धि या प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस पाया जाता है। और प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस को एक और अन्य किस नाम से जाना जाता है, संदर्भात्मक बुद्धि के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट सिद्धांत था ये जो पढ़ लिया गया है, और इसमें तीन प्रकार की बुद्धि का उल्लेख किया गया है। कौन कौन सी बुद्धि? विश्लेषणात्मक बुद्धि, सर्जनात्मक बुद्धि और व्यवहारिक बुद्धि, तीनों के बारे में मैंने बताया है। और चलिए नेक्स्ट आठवां सिद्धांत पढ़ते हैं, जो बहुत छोटा सिद्धांत है लेकिन इंपॉर्टेंट है। इसमें से ज़्यादा प्रश्न नहीं बनते हैं। इसमें से मेनली एग्जाम में प्रश्न बनता है कि बुद्धि का पदानुक्रमिक सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया। दोस्तों अब देखो एग्जाम में सिद्धांत, ये जो सिद्धांत है इसमें से प्रश्न कैसे बनता है कि पदानुक्रमिक बुद्धि का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया, तो आपका आंसर रहेगा फिलिप बर्नन और सिरिल बर्ट के द्वारा बुद्धि का पदानुक्रमिक सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था। किस किस के द्वारा? फिलिप बर्नन के द्वारा और सिरिल बर्ट ने बुद्धि का पदानुक्रमिक सिद्धांत दिया था। इस सिद्धांत में बुद्धि की तुलना पिरामिड से की गई है। इसको लिख लेना आप चाहो तो कि कौन से सिद्धांत में बुद्धि की तुलना पिरामिड से की गई है, तो आपका वहां पर राइट आंसर रहेगा बुद्धि का पदानुक्रमिक जो सिद्धांत है जो फिलिप बर्नन और सिरिल बर्ट के द्वारा दिया गया था, उसमें ही बुद्धि की तुलना पिरामिड से की गई है और उस सिद्धांत का नाम है बुद्धि का पदानुक्रमिक सिद्धांत। साथियों ये जो सिद्धांत है, बुद्धि के इस सिद्धांत में स्पीयरमैन ने जो जी कारक मतलब जो जनरल कारक जो सामान्य तत्व बताया था, और थर्स्टन का जो समूह कारक है, थर्स्टन ने जो ग्रुप फैक्टर समूह कारक जो बताया था और गिलफोर्ड ने जो बहु कारक बताया था, उन तीनों को इस सिद्धांत में सम्मिलित किया गया है। जैसे देखिए इन्होंने बताया है कि व्यक्ति की जो सबसे मेनली जो फैक्टर होता है सामान्य तत्व होता है, जनरल फैक्टर, और उसको दो भागों में विभाजित किया गया है इस सिद्धांत में, शाब्दिक और व्यवहारिक। शाब्दिक को कहा जाता है वर्बल और व्यवहारिक को कहा जाता है प्रैक्टिकल या बिहेवियर। तो साथियों इस सिद्धांत में तीन सिद्धांतों के कारकों को सम्मिलित किया गया है और यहीं से प्रश्न भी बन जाता है कि ऐसा कौन सा सिद्धांत है जिसमें स्पीयरमैन का जी कारक और थर्स्टन का समूह कारक और गिलफोर्ड का बहुकारक सम्मिलित है। तो वहां पर आपका राइट आंसर रहेगा बुद्धि का पदानुक्रमिक सिद्धांत। नॉर्मली इसका नाम लिखा दिया जाता है, लेकिन इसमें थोड़ी मैंने डिटेल बताने की कोशिश की है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले video में। आशा है आपको video पूरा समझ में आया होगा। video अच्छा लगता है तो video को प्लीज़ लाइक करके जाए, channel पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाए। दोस्तों मिलते हैं अगले video में। दोस्तों मैंने आज सुबह एक video डाला था reet सेकंड लेवल साइकोलॉजी का, तो वो जो video था उसमें मैंने बहुत ही शानदार तरीके से जो तीस ही ऑप्शन है उनको समझाने की कोशिश की है और हिंदी शिक्षण का आठवां टेस्ट भी डाला है। तो उन दोनों video को आपको ज़रूर सोल्व करना है। उन video से आपको कुछ नया ज्ञान मिलेगा, कुछ ऐसी चीज़ें सीखने को मिलेगी जो कहीं पर भी आपको नहीं मिलती है। तो दोस्तों उन video को आप एंड स्क्रीन में आप देख सकते हो बिल्कुल।